प्यारे बच्चों नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए बच्चों, आज हम क्या देखेंगे, तो आज हम देखने वाले हैं Practice Set 1.2 का बेसिक कॉन्सेप्ट। ओके, तो इस लेक्चर में मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज जिनका यूज करके हम Practice Set 1.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आइए जरा हम समझते हैं। पहली प्रॉपर्टी आप लोगों के सामने ये रही। इसका नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम है बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है। अभी इसके बारे में बताऊँगी, पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ से हमें कौन सा फॉर्मूला मिलेगा। तो आइए देखते हैं। देखो बच्चों, ये इसका स्टेटमेंट है। अब जैसे कि आप सभी लोग जानते हो, स्टेटमेंट में देखो दो पार्ट्स होते हैं हमेशा। इफ के बाद वाला जो पार्ट है ना, आप समझिएगा वो हमारा गिवन पार्ट होता है, और जो देन के बाद है ना वो हमें क्या करना होता है, प्रूफ करना होता है, ठीक है। तो यहीं से हमें वो फॉर्मूला मिलेगा। आइए मैं आपको बताती हूँ क्या लिखा है, एक बार मैं इसे पढ़ती हूँ फिर आपको फिगर के माध्यम से एक्सप्लेन करूंगी। If a line parallel to a side of a triangle intersects the remaining sides in two distinct points, then the line divides the sides in the same proportion. इसका मीनिंग क्या हुआ, चलो सिंपल से भाषा में समझते हैं। देखिए स्टूडेंट, अगर ये होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास क्या है, कोई ट्रायंगल है, जैसे आप देख भी सकते हो ट्रायंगल आपके सामने है विच इज ए बी सी। तो यहाँ पर मैं लिख दूं क्या, in triangle A B C. Triangle A B C में हम क्या देख रहे हैं, तो यहाँ पर हमने ये चीज देखा कि ये जो लाइन एल है ना, this is parallel to segment B C. यहाँ पर मैं लिख भी देती हूँ कि लाइन एल जो है ये क्या है बच्चों, ये पैरेलल है। किसके पैरेलल है, तो साइड बी सी के ये पैरेलल है। और एक और बात, ये जो पैरेलल वाली लाइन है ना, ये क्या कर रही है, ये इस ट्राइंगल के जो रिमेनिंग साइड्स हैं उनको अलग अलग पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही है। आप देख लो इंटरसेक्ट हो रहा है कि नहीं। जैसे साइड ए बी को ये वाली लाइन कौन से पॉइंट पे काट रही है, बोलना जरा, पॉइंट पी पे। और क्यू को कहाँ पे, ये ए सी को कहाँ पे काट रही है भाई, ये पॉइंट क्यू पे काट रही है, है ना। तो यहाँ पे वही तो बोला गया था कि if a line parallel to a side of a triangle, मतलब एक लाइन क्या है, मान लीजिए अगर एक लाइन पैरेलल है ट्राइंगल के किसी साइड के, जैसे हम देख सकते हैं लाइन एल पैरेलल है बीसी के, और वही वाली लाइन इंटरसेक्ट करती है, किसको इंटरसेक्ट करती है, तो जो रिमेनिंग साइड्स है ना, देखो remaining sides of two distinct points, मतलब remaining sides in two distinct point, यानी दो अलग अलग पॉइंट्स पे। डिस्टिंक्ट का मतलब क्या होता है, अलग अलग, राइट। तो वो रिमेनिंग साइड्स को दो अलग अलग पॉइंट्स पे अगर इंटरसेक्ट करती है तो फिर इसका रिजल्ट क्या होगा, तो फिर इसका रिजल्ट ये होगा कि यहाँ पे देखो लिखा है line divides the sides in the same proportion, यानी ये जो लाइन है ना ये क्या करेगी, बोलना जरा, ये साइड्स को सेम प्रोपोर्शन में डिवाइड करेगी। यानी कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सिंपल सा है कि A P upon P B ये किसके इक्वी, मतलब किसके इक्वल हो जाएगा, तो A Q upon Q C के ये इक्वल हो जाएगा। तो ये है इसका रिजल्ट। तो देखो प्यारे दोस्तों, ये हमारा गिवन वाला पार्ट है, जैसे कि आप देख रहे हो ना, तो ये मान लीजिए आपको कहीं पर क्वेश्चन में ऐसा मिलेगा तो आप ना ये बोल सकते हो ये हमारा टू प्रूव वाला पार्ट है, यानी कि ये इसका रिजल्ट है। ओके, ये क्या है, ये इफ, इफ के बाद वाला जो स्टेटमेंट था वो ये है पूरा, और देन के बाद वाला ये है। ओके, तो यहाँ से आपको क्या बात ध्यान में रखनी है, यही दोनों बात ध्यान में रखनी है कि अगर किसी ट्रायंगल में ऐसा कुछ कंडीशन बन रहा है कि उसमें एक साइड पैरेलल है किसी साइड के ट्रायंगल के, और फिर वो क्या कर रहा है, वो जो पैरेलल वाली लाइन है वो रिमेनिंग, अ, साइड्स को दो अलग अलग पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो फिर ये रिजल्ट यहाँ से निकल करके आ सकता है क्या कि A P upon P B which is equal to A Q upon Q C. Okay, तो ये होता है प्यारे बच्चों आप लोगों का बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। ओके, चलो यहाँ तक तो बात समझ में आ गई आप लोगों को, और जब क्वेश्चन के अंदर हम इसका यूज करेंगे तब और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब सुनो मेरी एक और बात ध्यान से, ये जो आपका बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है ना, ये बोर्ड एग्जाम में पूछा ही जाता है, ठीक है। और आपको क्या करना रहेगा, जैसे यहाँ पर तो बस मैंने आपको ये फॉर्मूला बताया, लेकिन देखो जैसे ये हमारा क्या है, ये इस स्टेटमेंट के हिसाब से देखा जाए तो this is our given point, मतलब ये हमारा क्या है, ये गिवन वाला पार्ट है और, और ये टू प्रूव वाला पार्ट है। तो देखो जब भी आपको एग्जाम में ये स्टेटमेंट पूछा गया पूरा ये थ्योरम, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ना गिवन भी खुद से लिखना है, टू प्रूफ भी खुद से लिखना है, फिर अगर इसमें आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हो तो कंस्ट्रक्शन भी लिखना पड़ेगा, और फिर उसके बाद इसका जो पूरा प्रूफ है ना प्यारे बच्चों वो आप लोगों को यहाँ पर बताना होगा, यानी पूरा प्रूफ आपको लिखना होगा प्रॉपरली कि ये कैसे आया, ये जो यहाँ पे हम डायरेक्टली लिखा है हमने ये कैसे आया, आपको पूरा ना प्रूफ करके बताना पड़ेगा। ओके, तो मैं आपको बताती हूँ कि मैंने ये पहले से ही ये थ्योरम सिखा रखा है, ओके, और वो वीडियो अपलोडेड है, तो वो वीडियो कहाँ पर मिलेगा मैं आपको बता देती हूँ। इस, अ, जो आप ये वीडियो देख रहे हो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगी, एक प्लेलिस्ट का लिंक है जिसमें मैंने class 10th के जो भी थियरम्स हैं उनको अपलोड किया हुआ है, वीडियो प्रॉपरली अच्छे से बना दिया है। तो आपकी, अ, मतलब आप क्या करना, ये वीडियो खत्म होने के बाद जो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम है ना दोस्तों उसको आप देख लीजिएगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा, और उसको ना मतलब लिख लिख करके अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, क्योंकि वो बोर्ड एग्जाम में 4 या फिर 5 नंबर के लिए पूछा ही जाता है। ओके, आपको बस ये स्टेटमेंट दिया रहेगा, आपको क्या करना पड़ेगा, फिगर भी खुद से बनाना है, गिवन भी खुद से लिखना है, टू प्रूव, कंस्ट्रक्शन, प्रूफ, सब कुछ आपको खुद से लिखना होगा, ठीक है, समझ में आ गया तो देख लेना उस वीडियो को। तो ये था आपका basic proportionality theorem, I hope समझ में आ गया होगा। चलो अब उसके बाद हम एक काम करते हैं, इसी का ना कन्वर्स देख लेते हैं, यानी कि इसी का opposite, converse of basic proportionality theorem. तो आप लोगों को बताऊं, देखो कन्वर्स में क्या होता है ना, मतलब कन्वर्स यानी अपोजिट होता है। जैसे मान लीजिए बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम में हमने क्या देखा कि ये हमारा गिवन पार्ट था एंड ये हमारा टू प्रूव वाला पार्ट था। अब जो इसका कन्वर्स है ना, इसमें इसका अपोजिट हो जाएगा, यानी ये बन जाएगा गिवन पार्ट और ये बन जाएगा टू प्रूव वाला पार्ट। तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ इसका कन्वर्स। तो यहाँ पर देखिए converse of basic proportionality theorem, तो इसका स्टेटमेंट भी है, प्रॉपरली आप देख सकते हो। चलो स्टेटमेंट एक बार पढ़ते हैं फिर मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ।
If a line divides any two sides of a triangle in the same ratio, then the line is parallel to the third side. इसका मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए आपके पास क्या है, एक ट्रायंगल है और उस ट्रायंगल में हमने क्या देखा कि एक लाइन है जो क्या करती है, ट्रायंगल के जो दोनों साइड्स है ना उनको सेम रेशियो में अगर वो डिवाइड कर रही है वो वाली लाइन, जैसे कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो लाइन एल है ना प्यारे दोस्तों, ये क्या कर रही है, ये इस ट्रायंगल के साइड्स को सेम रेशियो में डिवाइड कर रही है। यानी कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर A P upon P B ये इक्वल है, किसके इक्वल है, A Q upon Q C के इक्वल है। तो अगर ऐसा कुछ कंडीशन बनता है तो फिर हम क्या कह सकते हैं, देखो then the line is parallel to the third side, तो फिर ये वाली जो लाइन है ना ये पैरेलल हो जाएगी, किसके पैरेलल हो जाएगी, तो ये थर्ड साइड के पैरेलल हो जाएगी। यानी कहने का मतलब क्या है कि line L is parallel to side B C. Okay, बात समझ में आई। तो देखो भाई ये आपका गिवन वाला हिस्सा था, आप देख सकते हो, है ना, एंड ये हमारा टू प्रूव वाला हिस्सा था जो हमें प्रूफ करना चाहिए। ओके, देखा आप लोगों ने, तो ये है इसका प्रूफ, मतलब ये है ये वाली property converse of basic proportionality theorem. तो याद रखिएगा converse of basic proportionality theorem ये होता है, हम इसका यूज, अ, क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे ना तो वहाँ पर करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक बार फिर से पढ़ देती हूँ मैं आपके लिए, सुनो ध्यान से क्या लिखा है। देखो, if a line divides any two sides of a triangle in the same ratio, यानी एक लाइन है जो क्या कर रही है, ट्रायंगल के दोनों साइड्स को सेम रेशियो में अगर वो डिवाइड करती है वो वाली लाइन, तो फिर वो जो लाइन है ना वो थर्ड साइड के मतलब, जो हमारा ट्रायंगल है उसके थर्ड साइड के पैरेलल हो जाएगी। ओके, यानी कि line L is parallel to line B C, line नहीं साइड बी सी। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये था आपका कन्वर्स, और कन्वर्स का प्रूफ एग्जाम में नहीं पूछा जाता है तो इसकी आप चिंता मत कीजिएगा। यहाँ पर बस आपको इतनी ही बात ध्यान में रखनी है, जो इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता दिया, ये इंपॉर्टेंट था। ओके, तो देख लेना उसको। चलो ये दूसरी प्रॉपर्टी हो गई। अब यहाँ पे हम तीसरा जो थियरम है इसके बारे में जरा बात कर लेते हैं। तो थर्ड थियरम आपका क्या है भाई, property of an angle bisector of a triangle. अब देखो एंगल बाइसेक्टर को लेकर के एक प्रॉपर्टी हमारे सामने है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे इसका स्टेटमेंट भी है और यहाँ पर इसका फिगर भी है। तो आइए मैं फिगर का नाम लिख देती हूँ। इसका नाम मान लीजिए क्या है प्यारे बच्चों, ए बी सी, और यहाँ पर ये जो, ये इंटरसेक्ट कर रहा है ना, तो ये हम मान लेते हैं कि ये है पॉइंट डी। ठीक है, तो चलो अब इसको हम पढ़ते हैं और समझते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे लिखा है कि the bisector of an angle of a triangle divides the side opposite to the angle in the ratio of the remaining sides. अब ये कहने का मतलब क्या है, सुनना ध्यान से। जैसे ये जो हमारे सामने ट्रायंगल ए बी सी है ना, देखो मैं आपको लिख करके बताती हूँ। In triangle A B C, triangle A B C में हम क्या देख पा रहे हैं कि ये जो आपको ए डी दिखाई दे रहा है ना, ये देखो ये जो आपको रे ए डी दिखाई दे रहा है, दिस इज बाइसेक्टर. ओके, ये क्या है, ये बाइसेक्टर है। किसका बाइसेक्टर है प्यारे बच्चों, तो एंगल ए का बाइसेक्टर है। ओके, मतलब ray A D is the bisector of angle A. यानी कहने का मतलब क्या है, एंगल बाइसेक्टर हम किसको कहते हैं, जो एंगल को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दे कर दे। ठीक है, तो ये जो ए डी है ये बाइसेक्टर है, राइट। तो फिर यहाँ पर एंगल ए जो है ये दो पार्ट में यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा ना, यानी this angle is equal to this angle, दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये बात दी गई है इस ट्रायंगल में। इस ट्रायंगल में क्या है कि ये जो एंगल ए है प्यारे बच्चों, इसका एंगल बाइसेक्टर क्या है, रे ए डी। तो अगर किसी भी ट्रायंगल में ऐसा होता है तो हम क्या कह सकते हैं, by the property of an angle bisector theorem हम ये कह सकते हैं, बाइसेक्टर ऑफ अ ट्रायंगल क्या कह सकते हैं कि ये वाला जो रे है ये कहाँ पे इसको इंटरसेक्ट कर रहा है, पॉइंट डी पर, राइट। तो इसका प्रोपोर्शन मतलब इसका रेशियो किसके इक्वल हो जाएगा, जो रिमेनिंग साइड्स है ना उनके रेशियो के इक्वल हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या है, देखो जैसे यहाँ पर क्या होगा, ये जो आपको बी डी दिखाई दे रहा है, B D upon D C, ये इक्वल हो जाएगा, किसके इक्वल होगा, तो जो रिमेनिंग साइड्स हैं, जैसे एक साइड तो ये वाली हो गई, अब बचे हुए साइड्स कौन कौन से, ए बी और ए सी, तो इनके रेशियो के इक्वल हो जाएगा। यानी आप यहाँ पर क्या लिखोगे बच्चों, यहाँ पे आप ये लिखोगे कि A B upon A C, ठीक है, समझ में आया। और देखो इसकी शुरुआत कहाँ से करनी है, अच्छे से सुनो। यहाँ पर मैंने शुरुआत कहाँ से करी, यहाँ से कि B D upon D C, right. तो ये इक्वल है, किसके इक्वल है, A B upon A C के। तो जब मैंने यहाँ से शुरुआत की थी, यहाँ से, तो जब मैं इस साइड लिखूंगी ना तो इसको लिखूंगी, ठीक है, ना कि इसको लिखूंगी, समझ में आ रहा है। अब अच्छा देखो, मान लो आप ऐसे करते, ऐसे लिखते कि C D upon D B, मतलब यहां से शुरुआत कर रहे हो, तो फिर आपको इस साइड क्या करना पड़ता है, ये वाली साइड लेनी पड़ती, यानी ऐसे A C upon A B, okay. तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ओके, उल्टा पुल्टा मत करना, याद रखो जहां से शुरुआत कर रहे हो आपको आगे चल करके वहीं से शुरुआत करना है, ठीक है, क्लियर हुआ। तो चलो एक बार इसको आप पढ़ते हैं और फिर अच्छे से इन दोनों को कंपेयर करके समझते हैं। यहाँ पे लिखा है कि the line of an angle of a triangle divides the side opposite to the, देखो the bisector of an angle, मतलब एक एंगल का जो बाइसेक्टर है वो क्या करता है, देखिएगा ट्रायंगल में डिवाइड्स द साइड, मतलब वो साइड को डिवाइड कर रहा है opposite to the angle in the ratio of the remaining sides, मतलब इसके अपोजिट में जो, ध्यान समझिएगा, देखिए इसके अपोजिट में जो साइड है, राइट, आप देख सकते हो, तो इसका रेशियो जो रिमेनिंग साइड्स है ना उनके रेशियो के इक्वल हो जाएगा। समझ में आया? तो मान लीजिए ये वाला जो पार्ट है ना, this is our given part, okay, ये हमारा गिवन वाला पार्ट है एंड ये हमारा टू प्रूव वाला पार्ट है। तो ये चीज आप लोगों को अच्छे से ध्यान में रखना है, ओके, समझ में आया? अगर, अगर किसी भी ट्रायंगल में ऐसा कुछ कंडीशन दिखेगी ना तो फिर हम ये चीज बड़ी आसानी से बोल सकते हैं। कौन से थियरम से बोल सकते हैं, तो by this theorem, okay, property of an angle bisector of a triangle, okay students, याद रहेगा। और आप लोगों को बता दूं कि ये जो प्रॉपर्टी है ना स्टूडेंट, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, मतलब इसका, अ, सब कुछ गिवन लिखो, कंस्ट्रक्शन लिखो, टू प्रूव लिखो, सब कुछ आपको खुद से लिखने के लिए बोला जा सकता है। इसीलिए ये वाला थियरम भी आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा, वो जो लिंक मैंने दिया है ना उसमें ये वाला थियरम भी है, तो उसको भी आप जरूर देख लेना। बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थियरम और ये थियरम को पक्का देख लीजिएगा, ठीक है। चलो भाई आगे चलते हैं और इसके कन्वर्स की हम बात करते हैं। तो इसका कन्वर्स कैसा होता है, जस्ट इसका अपोजिट है। अब मैं आपको दिखाती हूँ इसका कन्वर्स। तो ये है प्यारे बच्चों हमारा प्रॉपर्टी नंबर फोर।
ठीक है, converse of angle bisector theorem, converse of an, यहाँ पे एन आना चाहिए actually, converse of an angle bisector theorem. तो ये जस्ट इसका अपोजिट है, जैसे इसमें जो गिवन पार्ट था ना वो अब इसके लिए टू प्रूफ बन जाएगा, और जो इधर टू प्रूफ था वो गिवन पार्ट बन जाएगा। यानी कि अब देखो यहाँ पर देखो प्रॉपरली लिखा भी है, जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, triangle A B C and this is point D, and अब देखो आगे यहाँ पर क्या लिखा है, in triangle A B C, triangle A B C में point D on side B C, point D कहाँ पर है, साइड बी सी पर है, और वो ऐसे है कि B D upon D C, देखो B D upon D C किसके इक्वल है, A B upon A P upon A C के इक्वल है, A B upon A C के क्या है बच्चों, इक्वल है। तो फिर हम क्या कह सकते हैं कि ये जो रे डी है ना, ये क्या होगा, ये एंगल बाइसेक्टर होगा। कौन से एंगल का, तो ये वाले एंगल का। देखो यहाँ पे लिखा है एंगल बी ए सी, यानी कि एंगल ए की बात की जा रही है, ठीक है। तो ये अब जो है ना, ये वाला हमारा गिवन पार्ट है दोस्तों, एंड ये जो आप देख रहे हैं this is our, uh, to prove वाला पार्ट। ओके, बात समझ में आई कि नहीं अच्छे से? चलो, तो ये जस्ट इसका अपोजिट है। एक थियरम अगर आपने समझा तो इसका कन्वर्स तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, क्योंकि बस इसमें हमें अपोजिट करना होता है, ठीक है। क्लियर हुआ? अब इसका भी हम यूज करेंगे प्रैक्टिस सेट के अंदर, इसीलिए देखते रहो, और जब इसका यूज करेंगे तो और अच्छे से समझोगे, है ना। चलो अब यहाँ पे हम लास्ट प्रॉपर्टी की बात करते हैं, which is property number 5। इसका नाम क्या है, property of three parallel lines and their transversals. मतलब मान लीजिए आपके पास थ्री पैरेलल लाइंस है और उनके ट्रांसवर्सल्स हैं, तो उसकी प्रॉपर्टी यहाँ पर दी गई है, मतलब उसका थियरम। तो आइए जरा हम समझते हैं। देखो भाई क्या है ये, हाँ ये क्या है मैं आपको बताती हूँ। देखो जैसे कि पहले मैं आपको ऐसे सिंपल से भाषा में बता देती हूँ। हमारे पास क्या है भाई, हमारे पास ये तीनों लाइंस है, जैसे कि आप देख सकते हो, this is line L, this is line M and this is line N. और ये तीनों लाइंस क्या है, आपस में ना पैरेलल है। ओके, ये लाइंस क्या है, पैरेलल है। अब उसके बाद देखिएगा यहाँ पर इन पैरेलल लाइंस का ये है हमारा पहला ट्रांसवर्सल टी वन और ये है हमारा, हमारा दूसरा ट्रांसवर्सल यानी कि टी टू। ओके, ट्रांसवर्सल का मतलब पता है ना, जब पैरेलल लाइंस को कोई लाइन इंटरसेक्ट करके जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं बच्चों, उसको हम कहते हैं ट्रांसवर्सल। ओके, तो ये तीनों लाइंस हैं पैरेलल और ये दोनों क्या है, इनके ट्रांसवर्सल्स हैं। अब चलो आइए थ्योरम में देखते हैं क्या लिखा हुआ है। देखो इसमें लिखा है, अच्छे से पढ़ेंगे कि the ratio of the intercepts made on a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of the corresponding, यहाँ पर ई आएगा, corresponding intercepts made on any other transversal by the same parallel lines। इसका मतलब क्या हुआ, देखो ध्यान से सुनो, जैसे कि इंटरसेप्ट यानी क्या होता है, वही काटना। ओके, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, the ratio of the intercept made on a transversal by three parallel lines. पहले यहाँ तक समझिएगा, यानी हमारे पास मान लीजिए कोई लाइन है, ओके ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये ट्रांसवर्सल लाइन के ऊपर ना इंटरसेप्ट्स यहाँ पे बन रहे हैं बाय थ्री पैरेलल लाइंस। यानी कहने का मतलब क्या है, सिंपल सी भाषा में समझिएगा कि ये जो तीनों पैरेलल लाइंस है ना, ये क्या कर रही हैं, इस टी वन को, ये ट्रांसवर्सल वन को देखो यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है, पॉइंट ए point B and point C पे आप देख सकते हो, ठीक है? समझ में आया? समझ में आ रहा है ना? और फिर उसके बाद मान लीजिए ये हमारा ट्रांसवर्सल टू है, टी टू है, बराबर? और ये फिर से इस ट्रांसवर्सल टू को भी यही तीनों लाइंस, यही तीनों पैरेलल लाइंस क्या कर रही हैं, अलग अलग पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही हैं। मान लीजिए ये P है, ये Q है और ये R है, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो हम क्या कह सकते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर A B upon B C ये किसके इक्वल हो जाएगा, P Q upon Q R के इक्वल हो जाएगा। तो इसका रिजल्ट मैं आपको लिख करके बता देती हूँ, A B upon B C this is equal to P Q upon Q R. Okay, तो ये है प्यारे बच्चों इसका रिजल्ट। क्या है इसका रिजल्ट, मतलब इसका टू प्रूव वाला पार्ट है। समझ में आया? यानी गिवन क्या है, तो गिवन में ये है कि ये तीनों लाइंस है पैरेलल, जो क्या कर रही है, इन दोनों ट्रांसवर्सल्स को अलग अलग पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, है ना। यहाँ पर आप देखो तीनों एक साथ कर रही हैं, यहाँ पे ये तीनों एक साथ इस वाले लाइन को टी टू को इंटरसेक्ट कर रही हैं तीन अलग अलग पॉइंट्स पे। ओके, तो ऐसा कुछ अगर कंडीशन बनता है तो उसका रिजल्ट ये हो जाएगा। ओके, और ये बात आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इसका भी हम यूज करेंगे आगे चल करके। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आया? ओके, तो एक बार फिर से इसको हम पढ़ लेते हैं और फिर देखेंगे आगे का, और इसके बारे में एक और बात बताऊंगी, रुको पहले थोड़ा सब्र करो। The ratio of the intercepts made on a transversal, यानी एक ट्रांसवर्सल है और यहाँ पे इंटरसेप्ट बन रहा है बाय थ्री पैरेलल लाइंस, तीन पैरेलल लाइन, पैरेलल लाइंस के द्वारा, है ना। तो ये यहाँ पर इनका रेशियो किसके इक्वल हो जाएगा, तो corresponding intercepts made on any other transversal by the same parallel lines. Okay, मतलब वही पैरेलल लाइन सेम रहेंगी और एक और नया ट्रांसवर्सल आ जाएगा। ओके, तो फिर उस रेशियो का वो इक्वल हो जाएगा। तो ये बात यहाँ पर हो जाती है, ठीक है, याद रहेगा आप सभी लोगों को। चलिए बहुत अच्छी बात है। अब सुनो मेरी बातों को ध्यान से, इसका भी जो थियरम, मतलब ये जो थियरम है इसका भी पूरा प्रूफ मैंने उस प्लेलिस्ट में है, आप देख लीजिएगा। यानी इस चैप्टर में कौन कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट है, मतलब practice set one point two, one point two सीखने के लिए मैंने आपको ये जो प्रॉपर्टीज बताई, इनमें से कौन कौन से थियरम्स एग्जाम में पूछने के चांसेस है। तो पहला बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थियरम, दूसरा एंगल बाइसेक्टर थियरम और तीसरा property of three parallel lines and their transversal. तो तीनों को आप पढ़ लीजिएगा, बहुत अच्छे से मैंने सिखाया हुआ है, तो जरूर आप उन वीडियोस को देखिएगा, ठीक है बच्चों। चलो, तो यहाँ पर मैंने आपको पांच प्रॉपर्टीज बताई जिनमें से तीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी मैंने आपको बता दिया कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर जो बेसिक है Practice Set 1.2 का, ये होता है समाप्त। अब उसके बाद हमें देखना है Practice Set 1.2 के क्वेश्चंस को, तो उनको हम सॉल्व करेंगे हमारे लेक्चर नंबर, कौन से लेक्चर में, लेक्चर नंबर सिक्स में, ठीक है बच्चों। तो आप लोग अगला वीडियो देख लीजिएगा। ओके, तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए, बाय एवरीवन।